जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 का Geography का मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल लेकर आए हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा जो 24 august weekly test के लिए और आपके आने वाले फाइनल एग्जाम के लिए। आज के इस वीडियो में हम लगभग 30 प्लस क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे, किसका कितना सही होता है। आप लोग को ये वीडियो आशा करते हैं कि ये वाला पीडीएफ आप लोगों के पास भी होगा, आप लोगों ने याद भी कर लिया होगा, लेकिन आप लोगों को टेस्ट समझकर इस वीडियो को देना है और हमसे पहले आंसर करना है और कितना आपका सही होता है हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, हम देखते हैं आज का पहला सवाल। सबसे पहले सवाल में देखिए पूछा जा रहा है आपसे कि बताइए पृथ्वी के चारों ओर वायु के आवरण को क्या कहा जाता है। जो पृथ्वी है, मान लो ये हमारे पृथ्वी के चारों ओर पट्टी जो ये आपका वायु है उसको क्या कहते हैं, तो उसी को हम लोग वायुमंडल कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 2 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 2 में कह रहा है कि क्षैतिज रूप से गतिशील वायु क्या कहलाती है। तो क्षैतिज रूप से गतिशील वायु को ही क्या बोलते हैं, पवन कहते हैं। इस तरह से जो वायु गति करती है उसको क्या बोलते हैं, पवन कहते हैं। अगला सवाल है हमारा कि पृथ्वी पर तापमान व आर्द्रता का पुनर्वितरण किसके द्वारा किया जाता है। तो ये किया जाता है पवनों के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है, पवनों, यानी हवा जब चलती है तो हवा के द्वारा ही तापमान और आर्द्रता जो है एक स्थान से दूसरे स्थान ट्रांसफ़र हो पाता है। अगले सवाल पे आइए। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा। अगले सवाल में कह रहा है कि बताइए वायुमंडल द्वारा धरातल पर डाले जाने वाले भार को क्या कहते हैं। अब देखिए भार, भार का मतलब क्या होता है, प्रेशर। प्रेशर का अंग्रेजी क्या होता है, दाब। तो यहाँ पे हो जाएगा वायुमंडलीय दाब, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है वायु दाब की इकाई क्या है, यानी कि वायु दाब की मात्रा का आपको बताना है किस इकाई से मापते हैं उसको। तो बताइए बार, ऐसे बार बार वर्ड का इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पे मिली बार आप लोग याद रखिएगा, ये जंजी बार ये सब नहीं होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 6। तो क्वेश्चन है हमारा समुद्र तल पर औसत वायुमंडलीय दाब क्या होता है। तो इसका राइट आंसर होगा एक हज़ार तेरह दशमलव जीरो दो मीटर मिली बार, ठीक है, याद रखना है। धरातल के निकट वायु सघन होती है, इसका मुख्य कारण क्या है कि जहाँ पर धरातल होता है, जहाँ पर ज़मीन होती है, वहाँ पर जो वायु अधिक चलती है, सघन होती है। तो इसका कारण क्या है ये आपको बतानी है। तो इसका जो कारण होगा वो गुरुत्वाकर्षण होगा। क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण होता है इसका कारण, क्योंकि हम लोग धरातल पे होते हैं और धरातल पे ही क्या होती है, गुरुत्वाकर्षण होती है। अगला सवाल है हमारा कि एक समान वायु दाब वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत बार पूछा गया है। समदाब रेखाएं क्या कहलाएगी, समदाब रेखाएं कहलाएगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है आपसे कि ध्रुवों की तरफ 60 डिग्री उत्तरी एवं 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों पर निम्न दाब पेटियाँ हैं, जिन्हें किस नाम से जाना जाता है। तो इनको जो नाम से जाता है अधोध्रुवीय निम्न दाब पेटियाँ, क्या कहते हैं, अधोध्रुवीय निम्न दाब पेटियाँ।
चलिए नेक्स्ट आपका है अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर आते हैं दस पे, कह रहा है कि किसी क्षेत्र में जब केंद्र की ओर निम्न दाब हो तथा चारों तरफ पवनों का परिक्रमण हो रहा हो तो यह प्रणाली क्या कहलाएगा? तो यह प्रणाली कहलाएगा चक्रवर्तीय परिसंचरण, ठीक है। ऐसे लंबा क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में नहीं पूछता है, लेकिन फिर भी देख कर जाइएगा। जिन क्षेत्रों में समदाब रेखाएं पास पास होती है वहाँ दाब प्रवणता कैसी होगी? तो वहाँ पर जो दाब प्रवणता होगी वो हो जाएगी दाब प्रवणता अधिक होती है। कैसी होती है? अधिक होती है। अगला सवाल है हमारा कि वायु दाब को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? ये बहुत ही अच्छा सवाल है, ये किया जाता है बैरोमीटर का, ठीक है, इतना याद रखिएगा। बैरोमीटर भी अगर याद रहेगा आपको ना तो ये सब ऑप्शन में नहीं होगा, ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं। कह रहा है कि कोरिओलिस बल का प्रभाव ध्रुवों पर होता है, तो ये जो होता है सर्वाधिक होता है। कैसा होता है? अधिक होता है। कोरियोस कोरिओलस बल का जो प्रभाव होगा ध्रुवों पर अधिक होता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखते हैं क्या है इम्पोर्टेंट आपके लिए। तो अगला सवाल है आपका कि निम्न दाब वाले क्षेत्रों में वायु का अभिसरण कैसा होता है? तो निम्न दाब वाले क्षेत्रों में वायु का जो अभिसरण होगा नीचे की ओर उतरती हुई होगी, ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा आई टी सी जेड का विस्तारित रूप, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना है। इंटर ट्रॉपिकल कॉन्वर्जेंस, तोड़ तोड़ के पढ़िएगा अगर लंबा वर्ड है तो, जोन, ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे, जब दो भिन्न प्रकार की वायु राशियां आपस में मिलती है तो उनके मध्य के सीमा क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो उनके मध्य की जो सीमा क्षेत्र होती है उसको वाताग्र कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आइए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कहा जाता है कि मध्य एवं उच्च अक्षांशों में विकसित होने वाले चक्रवात को क्या कहते हैं? तो विकसित होने वाले चक्रवात को कहते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ठीक है। क्वेश्चन देख लीजिए, आंसर भी देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर एटीन पे आइए, कह रहा है कि जब शीतल एवं भारी वायु आक्रामक रूप से उष्ण वायु राशियों को ऊपर धकेलती है तो वो संपर्क क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो उस संपर्क क्षेत्र को शीत वाताग्र कहा जाता है। क्या कहते हैं? शीत वाताग्र कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर आइए नाइनटीन पे, कह रहा है कि जब शीत वाताग्र उष्ण वायु को ऊपर धकेलता है तो ऐसे क्षेत्रों में किस प्रकार के मेघ बनते हैं? तो ऐसे क्षेत्रों में कपासी मेघ बनते हैं, ठीक है। कैसा मेघ बनेगा? कपासी मेघ बनेगा। अगला सवाल है हमारा, उष्णकटिबंधीय चक्रवात को अटलांटिक महासागर में किस नाम से जाना जाता है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आप लोग वीवीआई में रखिएगा ये सवाल। तो ये हो जाएगा आपका हरिकेन, ठीक है। ये सवाल जो है आपका वीवीआई। देखिए वीडियो देखने का ये भी फ़ायदा होता है कि आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन सा सवाल जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आ रहा है, ठीक है।
अगले सवाल पे आते हैं कि विली विलीज नामक उष्णकटिबंधीय चक्रवात का संबंध किससे है? तो विली विलीज नामक जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात का जो संबंध है वो आपका ऑस्ट्रेलिया से है। ये कहाँ आती है? तो ऑस्ट्रेलिया में आती है। हरिकेन क्या है? अब देखिए हरिकेन के बारे में आपने ऊपर जो सवाल पढ़ा उसी से रिलेटेड सवाल है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ये क्या है? उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। क्वेश्चन नंबर आइए ट्वेंटी थ्री में कह रहा है आपसे उष्णकटिबंधीय चक्रवात में वायु परिसंचरण प्रणाली व्यास कितना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, डेढ़ सौ से ढाई सौ मिल किलोमीटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी फोर में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में आपसे कहा जा रहा है वायु दाब पेटियाँ अस्थायी नहीं होती है, इनका विस्थापन हो जाता है, इसके पीछे किसका हाथ होता है? तो इसके पीछे हाथ होता है सूर्य की किरणों का। किसका हाथ होता है? सूर्य की किरणों का। क्वेश्चन नंबर आता है ट्वेंटी फाइव में कह रहा है कि पृथ्वी के घूर्णन के द्वारा लगने वाले बल को क्या कहा जाता है? तो पृथ्वी के घूर्णन के द्वारा जो बल लगता है उसको हम लोग कोरिओलिस बल कहते हैं, ठीक है। और ये कहाँ अधिक होता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताइएगा, ठीक है। अभी हमने उसके बारे में ऊपर पढ़ा। जिन क्षेत्रों में, ठीक है, जिन क्षेत्रों में दाब प्रवणता अधिक होती है वहाँ समदाब रेखाओं की स्थिति कैसी होती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा पास पास। क्या हो जाएगा? पास पास, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कह रहा है आपसे कि समदाब रेखाएं यदि दूर दूर हों तो वैसे क्षेत्रों में दाब प्रवणता कैसी होती है? तो वैसे क्षेत्रों में जो दाब प्रवणता होगी वो क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर आइए ट्वेंटी एट में कह रहा है कि कोरिओलिस बल के प्रभाव से प्रभाव से पवनें उत्तरी गोलार्ध में अपनी मूल दिशा से किस ओर मुड़ जाती है? तो ये जो मुड़ती है वो दाहिने की तरफ मुड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कोरिओलिस बल के प्रभाव से पवनें दक्षिणी गोलार्ध में किस ओर विक्षेपित होती है? तो दक्षिणी गोलार्ध में जो ये विक्षेपित होगी वो बाईं ओर होगी, ठीक है। नेक्स्ट, वैसी पवनें जो समदाब रेखाओं के समानांतर बहती है किस नाम से जानी जाती है? ये सभी सवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखनी है। तो भूविक्षेपी पवन कहलाएगी। नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में, चक्रवात की दशा में पवनों की दिशा उत्तरी गोलार्ध में कैसी होगी? तो ये जो होगी घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत होगी। नेक्स्ट है आपका, पीरू कैसी जलधारा है? तो ये जो पीरू है वो ठंडी जलधारा है, याद रखना है आप सभी को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में कह रहा है आपसे कि उष्णकटिबंधीय महासागरीय वायु राशि को दर्शाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग होता है?